पूरे देश में आएगी सपा बसपा की सरकार ये कहना है अखलेश इकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर मुख्यमंती अखलेश यादेव ने कहा कि आगामी लोकसपा चुनाव में भाजपा को हार का सामना करना पड़ेगा यादव ने कहा कि भाजपा पूरी देश में 74 सीटे तक सिमट जाएगी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अध्यनात ने हाल ही में कहा कि भाजपा उत्तर प्रदेश में 84 सीटे जीतेगी एक टीवी कारिकम के अखलेश यादव ने इस पर टिपड़ी करते हुए कहा कि भाजपा यूपी नहीं बलकि पूरे देश में 74 सीटे जीतेगी वहीं अखलेश ने कहा कि गटबंदन है भाजपा का विकल्प अखलेश यादव ने कहा कि अगामी चुनाव में सपा बसपा का गटबंदन जनता के सामने सबसे बहतर विकल्प है साथ ही यादव ने कहा हमारा तो एक दो दलों का गठ बंदन है भाजपा बताए कि देश भर में उनका कितनी पार्टियों के साथ गठ बंदन है अगर हमारा महा मिलावट का गठ बंदन है तो उनका कौन सा गठ बंदन है उन्होंने कहा कि अगला प्रधान मंत्री उत्तर प्र नौजवान मुश्किल से दौर से गुजर रहा है भाजपा ने किसानों नौजवानों से जूट बोला और एक बार फिर से वो जूट के सहारे सक्ता में आना चाहती है अकलेश यादम ने सीवियाई की इस्तिमाल को लेकर कांगरेश भाजपा को एक जैसा बताया अलांकि उन्होंने ये भी कहा कि कांगरेश प्रिदेश में उनके साथ है उन्होंने कहा कि भैंची को आगामी लोकसवा चुनाब के बाद प्रिधान मंत्री के रूप में हम लोग उत्तर प्रिदेश से दिल्ली भेजेंगे ये थी SM News की रिपोर्ट ऐसे ही ताजा तरीन खबरों पे नजर बनाए रखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं ताकि सभी खबरे पहुंच सकें आप पर सबसे पहले